ख़वर यूपी के शामली जिले से है जहां धाना सदर पोतवाली पुलिस ने चेकिंग के दौरान दो कच्छवा तसकरों को गिरफतार करने में काम्याबी हासिल किये पुलिस ने पकड़े गए तसकरों के पास से इंडियन रूफ टर्टल प्रजाती के करीब आठ कच्छवे बरामत किये हैं पुलिस ने दोनों कच्छवा तसकरों के खिलाब सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्जकर वैदानिक कारवाई शुरू कर दिये आपको बता दे कि जिला सहारनपूर निवासी दो सगे भाई राशिद और शाकीब बुदवार को सहारनपूर से कच्छवे तसकरी कर दिल्ली बेचने लिये जा रहे थे बताया जाता है कि जैसे ही दोनों कच्छवा तसकर भाई शहर को उत्वाली चेतर के रोडवेज बस स्टेंड पर पहुंचे तो पुलिस ने चेकिंग के दोरान सूजना के आदार पर दोनों कच्छवा तसकरों को दबोच लिया जिनके पास से पुलिस ने इंडियन रूफ टर्टल प्रजाती के करीब आठ कच्छवे बरामत किये हैं आरोपी तसकर ने बताया कि उन्होंने ये कच्छवे साहरानपूर कचहरी के पास से खरीदे थे जिनें शामली में एक महिला को दिया जाना था जो की पूझा में सिमाल किये जाने थे वहीं पुलिस के मताबिक दोनों कच्छवा तसकरों ने पूछताज के दौरान बताया कि वे साहरानपूर से कम दामों में कच्वे खरीद कर दिल्ली में बड़ी कीमतों में बेच कर अच्छा मुनाफ़ा कमाते थे पुलिस ने तसकरी कर लाए गए कच्वों को वन विभाग को सौब दिया है और दोनों कच्वात असकरों के खिलाब सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्जकर जेल भेज दिया है अगरे विधिक कारवाई के लिए बन्यवाग को सौब दिया गया एवं दो व्यक्ति जो ग्रिफटार किया गया है उनके वरूर्थ सुसंगत धाराओं में अब्योग पंचिकित कर जेल भेजा गया है Bureau Report News अब भारत